Hello friends, this is Chetan. Recently Supreme Court की सात जजों की एक संवैधानिक पीठ ने 25 साल पहले वाला अपना एक फैसला बदलते हुए ये कहा कि सांसद और विधायक अगर रिश्वत लेते हैं तो उन पर कानूनी कार्यवाही होगी और वो ये कहकर नहीं बच सकते कि हम तो MPs हैं, हम तो MLAs हैं। बहुत ही बड़ा ये Supreme Court का डिसीजन है जो free speech, parliamentary privileges and participation of parliamentary proceeding में एक मील का पत्थर साबित होगा। समझेंगे क्या है पूरा इशू, Supreme Court ने अपने डिसीजन में और क्या-क्या कहा, इस डिसीजन के क्या आउटकम्स हो सकते हैं और साथ-साथ में कुछ संवैधानिक प्रावधानों पर भी बात करेंगे। एक्चुअली बात यह है कि उन्नीस सौ इक्यानवे में pv narasimha rao को प्रधानमंत्री नियुक्त किया गया और उस समय कांग्रेस सबसे बड़ी पार्टी बनकर उभरी। लेकिन जुलाई उन्नीस सौ तिरानवे में सरकार के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव लाया गया और उस समय कांग्रेस के पास मेजोरिटी से चौदह वोट कम थे। लेकिन जब प्रस्ताव पर मतदान हुआ तो pv नरसिम्हा की जो सरकार थी वो मेजोरिटी पाने में सफल हो गई। बाद में सीबीआई के समक्ष एक शिकायत दर्ज की गई थी जिसमें यह आरोप लगाया कि नरसिम्हा राव की सरकार ने राजनीतिक दलों के जो सांसद थे उन्हें रिश्वत के रूप में तीन करोड़ रुपए से ज्यादा दिए। सीबीआई ने रिश्वत लेने और अविश्वास प्रस्ताव के खिलाफ मतदान करने के मामले में कुछ सांसदों पर the prevention of corruption act 1988 यानी भ्रष्टाचार निवारण अधिनियम 1988 के तहत जांच शुरू की। लेकिन इन सांसदों ने यह कहा कि कोर्ट हम पर कोई कार्यवाही नहीं कर सकती क्योंकि ऐसा करना article 105 यानी अनुच्छेद 105 का उल्लंघन होगा। फ्रेंड्स, article 105 ये कहता है कि no member of parliament shall be liable to any proceeding in any court in respect of anything said or any vote given by him in parliament or any committee thereof, and no person shall be so liable in respect of the publication by or under the authority of either house of parliament of any report, paper, votes or proceeding. अगर सिंपल लैंग्वेज में समझे तो संसद का कोई भी सदस्य पार्लियामेंट में कही हुई बातें, दिए गए वोट और पब्लिकेशन के मामले में किसी भी कोर्ट में रिस्पॉन्सिबल नहीं होगा। यानी पार्लियामेंट के अंदर कोई सदस्य क्या करता है, कोई मेंबर क्या करता है, कौन किसे वोट देता है, इन सभी मामले में कोर्ट हस्तक्षेप नहीं कर सकती। इसे ही हम पार्लियामेंट्री प्रिविलेज कहते हैं। और सेम सिस्टम राज्यों के लिए भी article 194 में डिफाइन है। फ्रेंड्स, ये विशेषाधिकार हमारे जनप्रतिनिधियों को इसलिए दिए जाते हैं ताकि संसद और विधानमंडल की कार्यवाही बिना रुके चल सके, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि पार्लियामेंट हमारे लोकतंत्र का मंदिर होती है।
जिसमें इस देश के भविष्य को बुना जाता है, इस देश के लोगों के भविष्य को बुना जाता है, लॉ के थ्रू, स्कीम्स के थ्रू, प्रोग्राम के थ्रू, चेक एंड बैलेंस के थ्रू। लेकिन यहाँ पर मामला अटक गया क्योंकि इन प्रिविलेज का मिसयूज होने लगा। Article 105 एंड आर्टिकल 194 में क्लियरली ये कहा है कि कोर्ट बीच में नहीं आएगी, चाहे हम पार्लियामेंट में कुछ भी कहें, कुछ भी करें। फिर भी उस टाइम सीबीआई ने इन सांसदों के इन आर्ग्यूमेंट्स को रिजेक्ट कर दिया। यहाँ तक कि दिल्ली हाई कोर्ट ने भी ये कहकर मुहर लगा दी कि रिश्वत देने और लेने का काम संसद के बाहर हुआ है, इसलिए आप पर कार्रवाई करना article 105 एंड आर्टिकल 194 का उल्लंघन नहीं माना जाएगा। मामला Supreme Court में गया। अब Supreme Court के सामने दो बड़े मुद्दे थे। पहला तो ये कि क्या अनुच्छेद 105 एक सांसद को रिश्वत लेने और देने से जुड़े अपराध में मुकदमा चलाने से कोई छूट प्रदान करता है? एंड सेकेंड, क्या सांसदों को रिश्वत लेने वाला लोक सेवक माना जा सकता है, पब्लिक सर्वेंट माना जा सकता है? उन्नीस सौ अंठानवे में अदालत का फैसला आता है जिसमें यह कहा गया कि संसद के सदस्यों को अनुच्छेद 105 के तहत संरक्षण प्राप्त है और बात वहीं खत्म हो गई। लेकिन फिर से ऐसे ही केस हो रहा है। मामला 2014 में फिर से Supreme Court पहुंचा। फिर 2019 में तीन जजों की बेंच ने इस केस को पांच जजों की बेंच को ट्रांसफर कर दिया और पिछले साल इन पांच जजों की बेंच ने इस केस को सात जजों की पीठ को दे दिया। और फाइनली कोर्ट का डिसीजन निकल कर आया कि सांसद और विधायक भ्रष्टाचार और रिश्वत के मामले में छूट का दावा नहीं कर सकते, क्योंकि करप्शन और bribery हाउस में कर्तव्य निभाने की क्षमता से संबंधित नहीं है। इसका मतलब है कि संविधान ने यह बिल्कुल नहीं कहा है कि आप रिश्वत लेकर पार्लियामेंट में अपने कर्तव्य निभाएं। Supreme Court ने यह कहा कि पार्लियामेंट में फ्रीडम ऑफ स्पीच उस उम्मीद का एक जरिया है ताकि मेंबर्स अपने वोटरों की शिकायतों को व्यक्त कर सके, अपने विचारों को वहां रख सके, अपने नजरिए को लोगों तक पहुंचा सके। और पार्लियामेंट में फ्रीडम ऑफ स्पीच ये भी इंश्योर करती है कि सरकार को अकाउंटेबल बनाया जा सके। Supreme Court ने आगे ये कहा कि MPs और MLAs को मिलने वाले ये प्रिविलेज एब्सोल्यूट और अनक्वालिफाइड नहीं है। मेंबर्स के प्रिविलेज वहीं तक सीमित हैं जहां तक सदन की कार्यवाही सुचारू रूप से चल सके। Supreme Court ने फटकार लगाते हुए ये कहा कि संसदीय विशेषाधिकार ये नहीं दिखाते कि आप दूसरों से अलग हैं, बल्कि ये विशेषाधिकार एक विचारशील, आलोचनात्मक और उत्तरदायी लोकतंत्र को आगे बढ़ाने के लिए आवश्यक स्वतंत्रता की गारंटी देते हैं। रिश्वतखोरी के इन कामों को parliamentary privileges के प्रिंसिपल के तहत माफ नहीं किया जा सकता। अगर कोई रिश्वत लेता है तो तभी उसके खिलाफ मामला बन जाता है। ये मायने नहीं रखता कि उसने रिश्वत लेने के बाद सवाल पूछा या नहीं, अपना भाषण दिया या नहीं, अपना वोट दिया या नहीं, उसके खिलाफ आरोप तभी बन जाता है। लेकिन सवाल ये है कि इस फैसले के मायने क्या हैं। देखिए, सबसे बड़ी बात अगर आप देखोगे तो वो ये है कि ये फैसला MLAs और MPs के द्वारा किए गए गलत कामों को कानूनी कार्रवाई के अंतर्गत लाता है, जिसमें Supreme Court ने क्लियर कहा है कि अगर आपने रिश्वत ली है तो आपके खिलाफ मुकदमा चलेगा। सेकंड, Supreme Court का ये फैसला इक्वालिटी के प्रिंसिपल को स्ट्रॉन्ग बनाता है। आपने आर्टिकल 14 के बारे में पढ़ा होगा, जो ये कहता है कि कानून की नज़र में सब लोग समान हैं, चाहे आप MLAs हो चाहे आप नॉर्मल पब्लिक। Supreme Court का ये फैसला हमारी जो पार्लियामेंट की प्रोसीडिंग है उसको और रिस्पॉन्सिबल बनाता है। ये फैसला इलेक्शन रिफॉर्म की दिशा में एक मील का पत्थर साबित हो सकता है, जो भारत में स्वच्छ राजनीति और मजबूत लोकतंत्र के लिए जरूरी है। सो आज के लिए इतना ही। Thank you.